दोस्तों, एक लड़की की शादी एक बहुत ही पढ़े लिखे लड़के के साथ हो जाती है। लड़की भी बहुत पढ़ी लिखी होती है। दोनों ही एक शानदार और खुशहाल जीवन गुजारने लगते हैं। लड़की के ससुराल में उस लड़की को बहुत मान सम्मान मिल रहा था, लेकिन दोस्तों शादी के 2 साल में उस लड़की को पता चलता है कि उसके पति की जो सारी डिग्रियां हैं वो फर्जी है, पैसों के दम पर खरीदी हुई डिग्रियां हैं। दोस्तों इस बात से वो लड़की बौखला जाती है, अपने पति को छोड़कर चली जाती है, तलाक के लिए केस फाइल कर देती है और दूसरी शादी कर लेती है। दोस्तों लड़की तलाक का केस फाइल करने के बावजूद अपने परिवार में जो उसके सास ससुर थे, उसके एक ननद थी, उससे मिलने जुलने के लिए आती रहती थी। दोस्तों कहते हैं पहला वाला कितना भी बेकार हो, लेकिन दूसरा वाला उससे भी ज़्यादा बेकार मिलता है। दोस्तों वो लड़की पहले और दूसरे वाले के बीच में उलझ कर रह जाती है। दोस्तों यह बहुत ही रोचक कहानी है, आइए जानते हैं पूरी कहानी इस वीडियो में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इस तरह का वीडियो बनाने के लिए मेरा हौसला बुलंद रहे। दोस्तों ये उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले की कहानी है। लड़की का नाम गरिमा होता है और उसकी शादी रोहन नाम के एक लड़के से हो जाती है। दोनों बहुत ही पढ़े लिखे थे। गरिमा जो है एक प्राइवेट कंपनी में अच्छी खासी नौकरी करती थी, लेकिन उसे पता चलता है कि उसका पति बस नौकरी पाने ही वाला है, तो वो अपना जॉब छोड़ के अपने पति के साथ रहने का फैसला करती है। दोस्तों शादी करके अपने घर पर आ जाती है, लेकिन वो देखती है कि उसका जो पति है उसमें ज़्यादा पढ़े लिखे लोगों वाला कोई गुण है ही नहीं। 2 साल तो किसी तरह से बीत जाते हैं, लेकिन बस बात वही था कि रोहन की अब नौकरी लगेगी तब नौकरी लगेगी। इसी इंतजार में जब काफ़ी समय गुजर जाता है तो उसे पता चल जाता है कि इसकी जो डिग्रियां हैं वो फर्जी है। ऐसे कॉलेज की डिग्रियां हैं जो पैसों के दम पर डिग्री प्रोवाइड करा देती है। दोस्तों वो यह समझ के शादी करी थी कि इसकी अच्छी खासी नौकरी लग जाएगी, इसलिए वो अपनी नौकरी भी छोड़कर चली आती है। लेकिन जब उसे पता चलता है कि ये तो किसी काम का ही नहीं है, इसकी जो डिग्री है इससे तो इसको कोई नौकरी नहीं मिलने वाली है, तो दोस्तों वो टेंशन में आ जाती है। उसे फ्यूचर की चिंता सताने लगती है। दोस्तों गरिमा सोचती है कि ज़िंदगी जो है इतनी लंबी है, ऐसे बेरोजगार लोगों के साथ कैसे कटेगा, कम पढ़े लिखे इंसान के साथ कैसे गुजरेगी। दोस्तों वह बहुत गिल्टी फील करने लगती है। इसलिए वो उस परिवार को, जिस परिवार के लोग उसे बहुत प्यार करते थे और वो भी उस परिवार को बहुत प्यार करती थी, रोहन को भी बहुत प्यार करती थी, उस परिवार को छोड़ देने का फैसला लेती है। तो वो रोहन से अपने रिश्ते खत्म करके अपने मायके चली जाती है और उसके बाद शादी से पहले वो जिस कंपनी में काम कर रही थी उसी कंपनी को फिर से ज्वाइन कर लेती है। इधर जो रोहन होता है वो बेरोजगार अपना डिग्री लिए इंटरव्यू के लिए जाता है। 8 से 10 हज़ार का नौकरी उसको मिलता है, लेकिन वो सोचता है कि इस डिग्री के साथ यदि मैं कहीं नौकरी करूंगा तो 25 से 30 हज़ार कम से कम हमको मिलनी चाहिए। ऐसा नहीं होता है। दोस्तों, इस बीच में जो गरिमा थी उस घर पे कभी-कभी आया जाया करती थी, क्योंकि उसे सास ससुर की याद आती थी। उसकी एक छोटी सी ननद थी, रोहन की छोटी बहन थी, जिसका नाम गुड़िया होता है। वो गुड़िया को बहुत प्यार करती थी, तो उससे भी मिलने आ जाया करती थी। दोस्तों, एक दिन रोहन के पिताजी की मौत हो जाती है। जब उनकी मौत होती है तो गुड़िया गरिमा के पास फोन करती है कि भाभी ऐसी ऐसी बात हो गई है, पापा इस दुनिया में नहीं रहे। दोस्तों, वो भी रोने लगती है और कहती है मैं अभी आती हूँ, मैं भी उनके अंतिम दर्शन करना चाहती हूँ। दोस्तों, वहाँ से वो तुरंत आती है, सारे लोग उसी का इंतजार कर रहे थे। दोस्तों, जब वो आती है तो उसे देखकर सारे लोग इमोशनल हो जाते हैं। रोहन रोने लगता है। वो जाती है उनके पास, अंतिम दर्शन करती है और उसके बाद रोहन को आकर कहती है कि जाओ पापा का अंतिम संस्कार करो। तो अंतिम संस्कार होने के बाद सब लोग घर पर आते हैं और रिश्तेदार एक एक करके जाने लगते हैं। गरिमा भी उससे कहती है कि मैं भी जा रही हूँ। तो रोहन के पास जाती है और कहती है कि हिम्मत रखो, इस तरीके से रोओगे तो कैसे काम चलेगा, गुड़िया को कौन संभालेगा। दोस्तों, सबको रोता भी लगता छोड़कर उसकी भी मजबूरी थी कि वो वहाँ से वापस चली आई। उसने इस बीच में विक्की नाम के एक लड़के से शादी कर ली थी। उसके घर से फोन आता है, कहाँ पर हो? बोलती है कि बस आ रही हूँ। दोस्तों, वो चली जाती है। तो वक्त गुजरता जाता है। रोहन भी एक प्राइवेट कंपनी में 10 से बारह हज़ार की नौकरी पकड़ लेता है। अब दोस्तों, कभी-कभी कोर्ट कचहरी में दोनों की मुलाकात हो जाती है, रोहन और गरिमा की। दोस्तों, इसके बावजूद भी गरिमा उसके घर आती थी अपने सास से मिलने के लिए, अपनी गुड़िया से मिलने के लिए। दोस्तों, 2 साल का वक्त बीत जाता है, क्योंकि गरिमा गुड़िया से बहुत प्यार करती थी, तो इसलिए वो गुड़िया की एक अच्छे लड़के से शादी लगवा देती है और वो कहती है कि गुड़िया मैं तुम्हारे शादी में जरूर आऊँगी। दोस्तों, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन कहते हैं कि बुरा वक्त कभी बताकर नहीं आता। एक दिन अचानक से जैसे रोहन के पिताजी की मौत हुई थी, वैसे ही उसकी माता की भी मौत हो जाती है। दोस्तों, जब उसकी माँ की मौत हो जाती है, शादी में सिर्फ 5 दिन बचे थे। गुड़िया जो है फिर से गरिमा को फ़ोन करती है। गरिमा एक बार पिछली बार की तरह आती है, लेकिन अब की बार जो माहौल था काफ़ी इमोशनल था, क्योंकि शादी में चंद दिन बचे थे और ऐसे में घर का जो गार्जियन था वो घर वालों को छोड़कर जा चुका था। घर में सिर्फ भाई बहन अकेले बचे थे। जैसे ही वह आती है, उसे देखते ही सारे लोगों में खानाफूसी शुरू हो जाती है कि अब क्या होगा, यह घर कौन संभालेगा, बेचारे की बहन की शादी है, अब वो कैसे होगा, माँ तो चली गई, अब तो बहुत मुश्किल काम है, देखो यही इसकी बीवी थी, ऐसे सुनने में आ रहा है, दूसरी शादी भी कर ली है, लेकिन फिर भी परिवार का मोह माया इसने छोड़ा नहीं है। यह मिलने चली आती है सबसे। और आज देखो ऐसे लग रहा है एक बहू बेटी की तरह अपनी सास को देखने आ गई है। दोस्तों उसके आते ही गुड़िया जो है वो फूट फूट कर रोने लगती है, अपने भाभी से लिपट जाती है। रोहन जो है अपनी माँ के पैरों के पास ही बैठा था, वो रोहन के पास जाती है और बैठ जाती है और गुड़िया, रोहन और गरिमा ये तीनों फूट फूट कर रोने लगते हैं। दोस्तों रिश्तेदार में से लोग आगे आते हैं, गरिमा को उठाते हैं, गुड़िया को उठाते हैं, रोहन को भी हिम्मत देते हैं। दोस्तों एक बार फिर रोहन उसी जगह जाता है और माँ का भी अंतिम संस्कार करता है, लेकिन पंडित जी से बोल देता है, पंडित जी घर में शादी है, घर में शादी का माहौल है, अगर शादी होगी तो मैं अस्थि जो है वह बाद में लेने आऊँगा। पंडित जी कहते हैं बेटा ठीक है, आप जाओ अपना काम निपटा लो। ऐसा होता है कि घर में कोई शादी विवाह का मामला होता है तो अंतिम संस्कार की रस्में जो है वो बाद में पूरी की जा, जाती है। दोस्तों रोहन घर आ जाता है, सारे लोग जुटे थे, एक बार फिर सारे रिश्तेदार जाने लगते हैं। तो उससे गरिमा कहती है कि रोहन गुड़िया की शादी का क्या होगा, उसका शादी टाल रहे हो या अभी करोगे, क्या करोगे? तो रोहन कहता है कि अगर मैं शादी टाल दूंगा तो फिर मैं कैसे कर पाऊंगा, घर में अकेला हूँ, कैसे देखूंगा। फिर गरिमा कहती है कि फिर तुमने क्या सोचा है? तो रोहन कहता है कि सोच रहा हूँ कि शादी निपटा ही दूँ, अब तो माँ जो है वो इस दुनिया में है नहीं, अब तो जो करना है मुझे ही करना है और मैं जानता हूँ कि बाद में मेरे लिए परेशानी हो जाएगी। मैरिज हॉल से लेकर हलवाई तक सभी कुछ बुक हो चुके हैं, बस जो है शॉपिंग वगैरह करनी बाकी है, तो कुछ खरीदारी वगैरह सब करना है। गरिमा से कहता है अगर शादी तक तुम गुड़िया की मदद कर दो, हम लोगों की थोड़ी हेल्प कर दो तो हमारा काम आसान हो जाएगा, क्योंकि अब माँ है नहीं तो गुड़िया के साथ एक लेडीज़ का होना बहुत ज़रूरी है। मैं समझता हूँ कि तुम होशियार हो, तुम्हारी और गुड़िया की जमती भी है, अगर तुम यह काम कर दो तो बहुत मेहरबानी होगी। अब दोस्तों गरिमा जो है वह असमंजस में पड़ जाती है कि मैं रोहन को कैसे बताऊं कि मेरी शादी हो चुकी है, मैं तुम्हारे पास या तुम्हारे घर वालों के पास अब नहीं रुक सकती। दोस्तों वो कहती है ठीक है मैं कल से आया करूँगी, लेकिन जब वो शाम को जाने लगती है तो गुड़िया उससे लिपट कर रोने लगती है, कहती है कि भाभी जब आपको कल आना ही है तो अगर आज तुम रुक जाओ तो बहुत ही अच्छा होगा, इस घर में एक भयानक सा माहौल बना हुआ है, आपका रहना बहुत ज़रूरी है। वो कहती है ठीक है। दोस्तों वो रुक जाती है और दूसरे दिन यह तीनों लोग माँ की मौत के गम को भुलाकर शादी की तैयारियों में जुट जाती है। तमाम छोटी-छोटी चीज़ें अभी तक नहीं आई हुई थी, नहीं खरीदी गई थी, यह तीनों लोग मिलके खरीदने लगते हैं। मोहन और गरिमा बिना किसी मनमुटाव के एक दूसरे से कदम से कदम मिलाते हुए सारा काम करने लगते हैं। दोस्तों सारी खरीदारी करके शाम को आते हैं घर पे। रात को गरिमा और गुड़िया दोनों एक साथ सोई हुई थी। तभी गुड़िया उससे कहती है कि भाभी आप तो घर छोड़कर चली गई हैं, भैया तो दूसरी शादी करने से मना कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जब वो मुझे छोड़कर चली गई जिसे मैं जान से ज़्यादा चाहता था, अब मैं दूसरी शादी करके क्या करूँगा, मुझे दूसरी शादी नहीं करनी है, मुझे अकेले ही जीवन बिताना है। लेकिन आप बताओ, आप शादी क्यों नहीं कर रही हो? दोस्तों उसके बाद गरिमा जो कहती है उसे सुनकर गुड़िया उदास हो जाती है, हैरान हो जाती है, सन्न रह जाती है। गरिमा उससे कहती है कि गुड़िया, यहाँ से जाने के एक ही साल बाद मेरे माता पिता मुझे लेकर बहुत चिंता में थे और ऐसे में एक लड़के को ढूंढकर उससे मेरी शादी करवा दिए, तो गुड़िया मेरी शादी हो चुकी है। अब दोस्तों गुड़िया गरिमा से कहती है कि फिर वह आपको यहाँ पर कैसे आने देते हैं, उन्हें बुरा नहीं लगता क्या? गरिमा कहती है कि गुड़िया क्या बताऊं, जिसकी किस्मत भगवान ने बिगाड़ रखी हो उसको कोई बना नहीं सकता। यहाँ से जाने के बाद मेरे माता पिता ने जिस लड़के से मेरी शादी की, नौकरी तो अच्छा करता है लेकिन वह बिल्कुल ठीक नहीं है, मेरी जरा भी इज्जत नहीं करता है, मेरी जरा भी फिक्र नहीं करता है। उसके परिवार वाले भी ऐसे हैं, वह भी मेरे साथ बदतमीजी करता है, मेरे साथ मारपीट करता है। शादी को आज तीन साल हो गए लेकिन हम ठीक से तीन दिन भी सुकून से नहीं रहे हैं, तो ऐसी मेरी लाइफ है। दोस्तों गुड़िया हैरान हो जाती है। वह कहती है भाभी, रोहन भैया को मम्मी पापा बहुत प्यार करते थे, उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता था, इसलिए वो पैसे देकर उनको ऐसे कॉलेज से डिग्री वगैरह दिलवा दिए। रोहन भैया की इसमें कोई गलती नहीं थी, उन्होंने जानबूझकर आपके साथ धोखा नहीं किया, बल्कि वह आपकी इतनी परवाह करते थे कि आपसे इतना प्यार करते थे, अभी भी आपसे बहुत प्यार करते हैं। मुझे बहुत अफसोस हो रहा है कि आपकी दूसरी शादी जहाँ भी हुई है वह अच्छी नहीं हुई। गरिमा कहती है इसलिए मैं कह रही हूँ गुड़िया, जिसका भगवान ने बिगाड़ रखा है उसका कोई बना नहीं सकता। मेरी तुम्हारे भैया से शादी हो गई, उसके बाद सबसे बुरा जो हुआ, मैं इस घर को छोड़कर चली गई। उसके बाद भी जो सबसे बुरा हुआ कि मेरी बिक्की से शादी हो गई। तो मेरे ज़िंदगी में पहले थोड़ा बुरा हुआ, उसके बाद ज़्यादा हुआ, उसके बाद सबसे ज़्यादा हुआ। फिर गुड़िया कहती है कि भाभी मैं सच बताऊं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करने वाली थी कि एक बार फिर से भैया को माफ़ कर दो और उनके पास चली आओ, लेकिन अब तो आपने शादी कर ली है, अब तो कोई रास्ता ही नहीं बचता। गरिमा गुड़िया से कहती है कि जो भी जो बिक्की है बहुत ही बदतमीज टाइप का आदमी है, मेरी जरा भी परवाह नहीं करता, अक्सर मुझे मारता पीटता है, जो कमाती हूँ मेरे पैसों पर भी अपना अधिकार जमाते रहता है, कुल मिला जुला कर कुछ भी ठीक ठाक नहीं चल रहा है। दोस्तों देर रात तक दोनों बातें करते रहते हैं। उसके बाद गुड़िया और गरिमा सो जाते हैं। सुबह उठते हैं और फिर से वही शादी की तैयारी शुरू हो जाती है। दोस्तों शादी का दिन आ जाता है, सारी तैयारियां ज़बरदस्त हुई, खाने पीने का कोई कमी ना हो, किसी चीज़ की कोई कमी ना हो, इसके लिए जो गरिमा थी उसने दो ढाई लाख रुपये रोहन को दिए कि ये लो, मेरे तरफ से समझ लो कि मेरे दोस्त की शादी है, मेरे फ्रेंड की शादी है, तो मेरे तरफ से गिफ्ट समझ लो, इसको मैं दे रही हूँ, सारा इंतजाम सही तरीके से होना चाहिए। दोस्तों दोनों एक जिम्मेदार गार्जियन की तरह गुड़िया की शादी करते हैं। दोस्तों शादी के दूसरे दिन जो गरिमा का दूसरा पति होता है विक्की, वो सुबह सुबह उसके घर पर आ जाता है और आते ही गरिमा को उल्टा सीधा करने लगता है। वो कहता है कि तू यहाँ पर रंगरलियाँ मना रही है, पार्टी कर रही है, तो वहाँ से बोल कर आई थी कि किसी की मौत हो गई है और तू यहाँ पर आकर गुल खिला रही है। दोस्तों रोहन को कुछ समझ में नहीं आता है, तभी जाकर गुड़िया उससे कहती है कि भैया भाभी यहाँ से जाने के एक ही साल बाद इससे शादी कर ली थी, इसका नाम विक्की है, बहुत बदतमीज लोग है, बहुत बदतमीजी करता है इनके साथ, बिल्कुल भी खुश नहीं है अब ये, देखो बदतमीजी करने यहाँ भी आ गया। दोस्तों जब रोहन सुनता है तो हैरान रह जाता है। फिर गरिमा विक्की से कहती है कि मैं कोई झूठ नहीं बोल रही थी, यहाँ पर इनके माँ की मौत हुई थी, आप पूछ लो किसी से भी। अब दोस्तों विक्की जो है वह गुस्सेल स्वभाव का था। इतना सुनने के बाद वो गरिमा की तरफ बढ़ता है और उस कहता है कि मुझे सफाई दे रही है, मैं अपनी आंखों से जो देख रहा हूँ क्या वो झूठ है। दोस्तों उसको मारने के लिए वो हाथ उठाता है, तभी रोहन उसका हाथ पकड़ लेता है, रिक्वेस्ट करता है कि भाई मुझे पता नहीं था कि इसकी तुमसे शादी हो गई है, वरना मैं इसको यहाँ पर रोकता नहीं। भाई तुम इसको यहाँ पर मारोगे तो ऐसा तो मैं होने नहीं दूंगा। बारात मेरे दरवाजे पर खड़ी है, दो घंटे बाद मेरी बहन की विदाई है, घर में क्या कुछ है या या तो इसको पता है या फिर गुड़िया को पता है। गुड़िया जो है बाहर निकल नहीं सकती, बस तुम दो घंटा इसको यहाँ पर रहने दो, सारा कुछ इंतजाम हो जाए, मेरे बहन की विदाई हो जाए, उसके बाद तुम ले जाना अपने घर, जो मर्जी करना, लेकिन मेरे सामने अगर तुम इसको मारोगे तो मुझे बहुत दुख होगा, बहुत तकलीफ होगी। इसलिए भाई मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूँ, इसकी कोई गलती नहीं है, इसको कुछ मत कहो, सारी गलती मेरी है। दोस्तों उसके बाद वो कहता है कि मैं इसको यहाँ पर एक मिनट भी नहीं छोड़ूंगा, ये अभी मेरे साथ घर जाएगी तो बताए, नहीं जाएगी तो वो भी बताए। दोस्तों इतने पे गरिमा को गुस्सा आ जाता है और कहती है हाँ तो मैं नहीं जा रही हूँ, तुम्हें जो करना है कर लो, तुम्हारे अंदर इंसानियत नाम का कोई चीज़ नहीं है, बस अधिकार जमाते हो, धौंस जमाते रहते हो। जब देख रहे हो कि दो घंटे की बात है, दो घंटे के बाद मैं चली जाऊंगी, मैं यहाँ पर कोई जो तुम सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है, तो इसलिए बैठ जाओ, दो घंटे के बाद चली जाऊंगी। अब दोस्तों इसके बाद विक्की बौखला जाता है, वो बोलता है कि इंसानियत मेरे अंदर नहीं है, तू जा अब किसी तीसरे इंसान को ढूंढ ले। तो दोस्तों गरिमा कहती है कि मुझे और कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आज मैं जहाँ पर खड़ी हूँ सबसे अच्छे इंसान के साथ खड़ी हूँ। दोस्तों वो रोहन की तरफ इशारा करती है और उसके बाद रोहन का हाथ पकड़ लेती है। उसके बाद विक्की बौखला जाता है, बोलता है तुम्हारी इतनी हिम्मत, मेरे सामने तुम ऐसी हरकत कर रही हो। तो वह कहती है तुम्हें जो करना है कर लो, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रहूंगी, मैं दुनिया में कहीं भी चली जाऊंगी लेकिन तुम्हारे साथ अब नहीं जाऊंगी, बहुत हो गया तुम्हारी।
तुम चुपचाप यहाँ से चले जाओ, बस इसी में तुम्हारी भलाई है। दोस्तों उसके बाद विक्की वहाँ से चला जाता है। विदाई का वक्त आता है और माँ की कमी का एहसास दोस्तों गुड़िया को इतना होता है कि एकदम फूट फूट कर रोने लगती है। आम दुल्हनों की अपेक्षा बहुत ही ज़्यादा रोती है। उसको आके रोहन संभालता है। अपने भाई के सीने से लिपट कर विदाई के वक्त वो रो रही थी। दोस्तों ये तीनों लोग एक दूसरे से लिपट कर रोने लगते हैं। बाराती में से भी उसकी जो बहन के ससुर होते हैं वो आते हैं, इन तीनों को अलग करते हैं और कहते हैं बेटा मत रो, तुम लोग देखो दो चार दिन बाद ही मैं गुड़िया को भेज दूंगा यहाँ पर। दोस्तों रोते रोते गुड़िया थी वो अपने भाई की और गरिमा का हाथ एक दूसरे से मिला देती है और अपने भाभी से रिक्वेस्ट करती है कि अब भाभी भैया को छोड़कर मत जाना, मेरा भाई बहुत सीधा है। दोस्तों उस दिन सारे लोग चले जाते हैं तो गरिमा भी कहती है कि अब मैं क्या करूं, मैं जा रही हूँ। दोस्तों एक बार फिर वो रोहन का हाथ पकड़ लेती है तो रोहन कहता है कि अगर जा ही रहे तो अगर जा ही रही हो तो जाओ, लेकिन अब की बार जल्दी आना, मेरी मौत पर आना, क्योंकि अब घर में कोई रह नहीं गया है, मैं अकेले रह गया हूँ, मेरी वैसे भी जीने की हिम्मत नहीं है, तुम ही हो जो दुख सुख में यहाँ पर चली आती हो, तो बस एक अंतिम बार आ जाना अगर तुम मुझे छोड़कर जा रही हो तो। दोस्तों उसके बाद गरिमा उसको पकड़ लेती है, उसे लिपट जाती है, कहती है कि मैं कहीं नहीं जाऊंगी आपको छोड़कर, अब मुझे माफ़ कर दो जो भी मुझसे गलतियां हुई। रोहन कहता है कि सारी गलतियां तुम्हारी नहीं है, कुछ गलतियां मेरी भी है और कुछ गलती तकदीर की भी है। दोस्तों दोनों एक दूसरे से गले मिलते हैं और एक pati patni की तरह फिर से अपना जीवन गुजारने लगते हैं। दोस्तों तीन दिन बाद गुड़िया आती है, उसके बाद गरिमा और रोहन जाते हैं, माँ की अस्थियां को लेकर हरिद्वार के लिए निकल जाते हैं। दोस्तों आज इस घटना को दस साल बीत गए हैं। रोहन और गरिमा के दो दो बच्चे हैं, गुड़िया के भी दो बच्चे हैं। दोस्तों यह रही आज की कहानी। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़रा भी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।